नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel electronic edu में। तो दोस्तों आज है हमारा ट्रेनिंग सेशन नंबर दो, ठीक है। तो MS Word के ऊपर हम ये ट्रेनिंग सेशन बना रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट जो हमारा सिंपली MS Word पे जो टॉपिक था, ठीक है, हमने फर्स्ट ट्रेनिंग सेशन में ये सीखा था कि MS Word क्या है, ठीक है, उसके बेसिक फीचर्स क्या होते हैं, उसको यूज़ कहाँ कहाँ करते हैं, ठीक है, ये सीखा था। तो आज हम स्टेप वाइज हमने बोला था कि हम सारी चीज़ें कवर करेंगे, ठीक है। तो आज का हमारा टॉपिक जो है वो रहेगा how to create a file in MS Word, ठीक है, कि आप कैसे फाइल क्रिएट कर सकते हैं। फर्स्ट स्टेप आपका यही होता है कि आप क्रिएशन के बाद ही आपका आगे बढ़ेंगे हम, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो मैंने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था कि आप सिंपली क्या कर सकते हैं, अपना डेस्कटॉप पे जाइए, यहाँ पे न्यू क्लिक, न्यू पे क्लिक करिए, ठीक है, और आपका एक फाइल सिंपली बन जाता है, ठीक है। फर्स्ट मेथड ये हो गया, ठीक है। दूसरा मेथड आप यहाँ पे वर्ड लिखिए, ठीक है, सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है, नया फाइल आपका खुल जाएगा, ठीक है। तो ये दो मेथड हो गए, ठीक है, ये भी बताया था मैंने। इसके बाद विंडो आर के बारे में बताया था पिछली वीडियो में। तो ये विंडो आर और यहाँ पे bin word dot E X C लिखेंगे, ओके करेंगे तो आपका नया फाइल ओपन हो जाएगा। देखिए ये नया फाइल आपका ओपन हो गया है, ठीक है। ये तो आपके एक शॉर्टकट्स मेथड थे, ठीक है, जो कि हम क्रिएट कर सकते हैं फाइल। बट हम वर्ड में जब एक ऑप्शन रहता है, क्योंकि हम हर एक जो टैब है, टैब इनको बोलते हैं जो ऊपर ये देखिए ये टैब्स हैं सारी, ठीक है, अलग अलग टैब्स रहती हैं इसमें। तो हम आज फर्स्टली डिस्कस करेंगे फाइल टैब के बारे में, ठीक है। तो फाइल टैब के बारे में दोस्तों हम डिस्कशन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। फर्स्ट जो इसका ऑप्शन रहता है वो रहता है सेव, ठीक है। सेव एक सिंपल सा ऑप्शन है, कोई भी फाइल जो ओपन है, ठीक है, उसको आपको अगर सेव करना है तो आप सेव पे सिंपली क्लिक करिए, ठीक है, तो सेव हो जाएगा, ठीक है। ये फाइल क्योंकि पहले से सेव है तो मैं आपको एक नया फाइल बता ही देता हूँ, ठीक है, ताकि आपको क्लियर हो जाए। आप अगर यहाँ से जाएंगे तो मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। ये जैसे मैंने आप फाइल खोला, ठीक है, अब फाइल में मैं जाऊँगा, ठीक है, इसको मैं सेव करूँगा तो देखिए ये मेरे को क्या है, नाम पूछेगा, ठीक है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो आपका यूज़ होता है किसी भी ओपन्ड फाइल को सेव करने के लिए, ठीक है, चाहे वो, क्योंकि आप कोई आपकी प्री प्री डिफाइंड फाइल होगी, ठीक है, प्री डिफाइंड फाइल होगी, अगर आपको उसको भी सेव करना है तो आपको सेव पे यहाँ पे जाके सेव करेंगे तो वो सेव हो जाएगा, जो भी चेंजेस आपने किए हैं, ठीक है। ये तो मैं आपको इसलिए दिखा रहा था ताकि आपको कोई नया फाइल है तो उसको सेव करना है तो उसको कैसे सेव कर सकते हैं, ये चीज़ आपको यहाँ पे बताई है, ठीक है। आगे जाके इसके शॉर्टकट मेथड्स भी हैं जो हम डिस्कस जरूर करेंगे, बट हम अभी बेसिक से चल रहे हैं कि बेस क्या है इस चीज़ का, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसको मैं बंद कर रहा हूँ, ठीक है।
तो यही फाइल पे हमारा अगला ऑप्शन है सेव एज, ठीक है। तो जो सेव एज ऑप्शन है, कोई भी आपका डॉक्यूमेंट जो है आपने प्री डिफाइंड यानी कि पहले से बनाया हुआ है, ठीक है, और उसका कोई कार्बन कॉपी आपको बनाना है, जैसे मैं सेव एज कर देता हूँ इसी डॉक्यूमेंट को, ठीक है, तो ये डॉक्यूमेंट अलग से बन जाएगा, ठीक है। What is, जैसे मैंने टू नंबर अभी खोल रखा है, ठीक है, आपको क्लियर यहाँ पे दिख रहा होगा, ये टू नंबर मैंने खोल रखा है और मेरे को थ्री नंबर बनाना है, इसी मतलब डॉक्यूमेंट सेम रहेगा, ठीक है, बट उसका एक कार्बन कॉपी बन जाएगा, ठीक है। तो इस इससे हमारा वो चीज़ बनती है, ठीक है। तो ये आप यहाँ से I think समझ गए, यहाँ से आप सेव पे क्लिक करेंगे तो वो आपका सिंपली एक नया file M S Word three करके बन जाएगा। उसका कंटेंट जो रहेगा वो सेम एज it is इस इस कंटेंट के रहेगा, ठीक है। तो सेव एज जो ऑप्शन है उसके बारे में भी आपको बता दिया। ओपन कोई नया फाइल यहाँ से आपको दिख रहा है, जैसे मैं what is M S Word खोलना चाहता हूँ तो यहाँ से आप डायरेक्टली ये भी खोल सकते हैं। देखिए ये मैंने फर्स्ट वीडियो जो बनाया था उसका कंटेंट है, ठीक है। तो न्यू ओपन का जो ऑप्शन है उससे आप कोई भी नया फाइल ओपन कर सकते हैं, ठीक है। I think यहाँ तक भी आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। अब ओपन के बाद हम क्लोज ले लेंगे, ठीक है। अब जैसे ही हम क्लोज पे क्लिक करेंगे तो आपका क्या है, ये फाइल जो है वो क्लोज हो जाएगा, ठीक है। इन्फो, ठीक है, आपका नेक्स्ट ऑप्शन है इन्फो, ठीक है। ये आपका जो टैब है, ठीक है, ये the file that you have open, ठीक है, जो भी फाइल आपने ओपन करी होगी उसके परमिशन स्कीम बताएगा, उसका शेयरिंग कैसा करना है आपका, वर्जन, जैसे वर्जन जैसे आप एग्जांपल लीजिए कि मैं ट्रेनिंग सेशन बना रहा हूँ, ठीक है, तो मेरे को पॉइंट इस फाइल का मतलब training session one two three four five, तो उसको वर्जन बोल देते हैं। वैसे कुछ ना आपने रखना है तो यहाँ से आप मैनेज कर सकते हैं वर्जन का भी, ठीक है। तो परमिशन में आपके अलग अलग वो आ जाते हैं, ठीक है। परमिशन में आपका आ जाता है कि द डॉक्यूमेंट की फाइनल कॉपी एंड है ये, ठीक है। Let the reader know the document is final and make it ready read only, sorry, ठीक है। तो ये प्रोटेक्शन में आ जाता है कि आप अपनी फाइल को प्रोटेक्ट करना चाहते हो, कोई पासवर्ड सेट करना चाहते हो। आगे अगर मैं इसमें पासवर्ड लगा देता हूँ वन टू थ्री फोर कुछ भी लगा देता हूँ और ओके कर देता हूँ, तो जब भी ये फाइल नहीं खुलेगी तो वहाँ पे ये विंडो पॉप हो जाएगा और पासवर्ड मांगेगा पहले ही, ठीक है। ये मैं दिखा देता हूँ आपको, वन टू, जैसे मैंने एग्जांपल के लिए पासवर्ड अभी कोई सेट कर दिया, ठीक है, और इसको ओके कर दिया, ठीक है, और ये फिर से दोबारा आपसे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है, और इसको मैं कर देता हूँ ओके, ठीक है, ठीक है। ये देखिए, ये password is required to open this document, ठीक है, ये सिंपली आपका अपेयर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें पहले आपको दिखाई देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इसको सेव कर, सेव आपके मांगेगा क्योंकि जो चेंजेस किए हैं उसके लिए। देखिए अभी जैसे मैं इस फाइल को खोलूँगा, ये देखिए सिंपली आपके पास सामने अपीयर हो गया, ठीक है। तो इसको मैं अभी पासवर्ड देखिए सिंपली ओपन हो गया पासवर्ड डालने के बाद। तो ये जो ऑप्शन है आपका इन्फो में आप ये चीज़ कर सकते हैं, ठीक है।
अगर शेयरिंग करना है किसी को, ठीक है, तो शेयरिंग से पहले आप कुछ इशू चेक करना चाहते हो, जैसे एक्सेसिबिलिटी है, कंपेटेबिलिटी है, ठीक है, आप अगर डॉक्यूमेंट में कुछ हिडन प्रॉपर्टी या पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, ये ये इन्फो में आपका आ जाता है कि आपका डॉक्यूमेंट कितना सिक्योर है, ठीक है, ठीक है, तो वो चीज़ें यहाँ पे कवर हो जाती है, ठीक है। एक्सेसिबिलिटी है क्या है आपके डॉक्यूमेंट की, कंपेटेबिलिटी क्या है, ठीक है, ये चीज़ें आपका चेक हो सकता है यहाँ पे, ठीक है। आप शेयर मतलब मैक्सिमम ये चीज़ें आपकी यूज़ जो होती हैं, अगर आपको कोई वर्ड डॉक्यूमेंट बनाना है, ये जो चीज़ें हैं आपकी सिंपली डाटा प्रोटेक्शन, ठीक है, आपके डॉक्यूमेंट की अपीयरेंस, इस चीज़ को ज़्यादा बढ़ाता है, ठीक है। तो इसके ऊपर हम अलग से आप मतलब डीपली वीडियो जब बनाएंगे कि मतलब स्टेप बाय बना देंगे। अभी मैंने पासवर्ड वाला तो आपको बता दिया कि कैसे आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसके इसमें आप जैसे एग्जांपल लीजिए कि आपको इस टैब में अगर आपको चेक फॉर इश्यूज में जाना है, इंस्पेक्ट डॉक्यूमेंट पे आप क्लिक कर दीजिए, ठीक है। तो इंस्पेक्ट पे आपको ये सारा बता देगा कि क्या कमेंट है, ठीक है। तो इसमें मतलब हिडन टेक्स्ट पूरा है तो इसको इंस्पेक्ट करके देख ही लेते हैं, ठीक है। ये देखिए, ये आपको एरर बता देगा, document property and personal information, ठीक है, ये बता देगा रिमूव ऑल, ठीक है। तो यहाँ से मतलब ये चेक कर रहा है कि आपके डॉक्यूमेंट में क्या क्या डाटा है जो आपका सही नहीं है, या हेडर फुटर है वो सही नहीं डाले हुए हैं, या वाटर मार्क है कुछ, तो ये चीज़ें कर देता है ये, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा एक बार दूसरा ऑप्शन एक्सेसिबिलिटी का आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे आपको दिखा देता है कि आपका क्या चीज़ें आपकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन, मतलब किस किस को आपको फाइड बोला है कि ब्लैंक करेक्टर है, ठीक है। ये देखिए, ये यहाँ पे गैप था तो इसने ये एरर बता दिया, ठीक है। तो इसको मैं अभी के लिए क्लोज़ कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि हमें ज़्यादा डीपली इसमें अभी जाना नहीं है, सिंपली हमें बेसिक सीखना है, क्योंकि आपको डॉक्यूमेंट बनाना जो है वो सिंपल चीज़ें, मतलब ये चीज़ें एडवांस चीज़ें हैं जो कि आपको हम आगे इसके इस इनके ऊपर एक बेसिक वीडियो बनाएंगे हर एक चीज़ पे, ठीक है। तो अभी आपको सिर्फ एक डॉक्यूमेंट बनाने का हम बता रहे हैं, तो इसलिए मैं इसको ज़्यादा नहीं जाऊंगा। वर्जन कंट्रोल का मैंने बता दिया। रिसेंट फाइल में आपका जाएगा, जो भी रिसेंट फाइल आपकी ओपन होगी वो यहाँ पे अपीयर हो जाएंगी, ठीक है। आपको यहाँ से भी न्यू फाइल बनाना है, ब्लैंक डॉक्यूमेंट क्रिएट करना है, यहाँ पे आप क्रिएट पे क्लिक करिए, ठीक है। ये देखिए आपका नया डॉक्यूमेंट बन गया, ठीक है। तो ये चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने और प्रिंट करना है तो प्रिंट पे आप क्लिक करिए, ठीक है। फिर ये प्रिंट का प्रीव्यू आ जाएगा। फिर प्रिंट की सेटिंग्स आप यहाँ से आपका कर सकते हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। अभी तो मैं बेसिकली आपको ये चीज़ बताऊंगा कि आप कैसे कैसे आप क्या क्या चीज़ें इसमें होती हैं, क्या क्या इनके फंक्शंस होते हैं, वो चीज़ें आपको बताएंगे, ठीक है। सेव एंड सेंड, ठीक है। तो सेव एंड सेंड पे आपको सिंपली सेव करके ये किसी भी आप वेब एड्रेस पे डालना चाहते हो, किसी माइक्रोसॉफ्ट उस पर डालना चाहते हो, ईमेल पे डालना चाहते हो, तो ये चीज़ें आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। हेल्प में ऑप्शंस में ये यहाँ पे आपको दिखा देता है कि आपको लैंग्वेज, डिस्प्ले, ठीक है, ये चीज़ें यहाँ पे आपकी आ जाती हैं। ये एडवांस चीज़ें हैं, ठीक है। ये देखिए एडवांस ऑप्शंस आ जाते हैं कि आप कैसे डाटा को मतलब दिखाना चाहते हो, क्या क्या चीज़ें इसमें इनकॉर्पोरेट करना चाहते हो, ठीक है। पैराग्राफ सिलेक्शन क्या है, एडिटिंग ऑप्शंस क्या है, वो सारे यहाँ पे आपको दिख जाता है, ठीक है। तो दोस्तों आज का जो हमारा सिनेरियो था, ठीक है, वो था कि how to create a file in MS Word. तो सिंपली हमने कवर कर लिया कि कैसे कैसे हम क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका फाइल क्रिएट हो जाता है तो आप सिंपली यहाँ पे देखिए ये सेव लिखा है, इस पे क्लिक करेंगे तो आपका डाटा सेव हो जाएगा, या कंट्रोल एस करेंगे तो उससे आपका डाटा सेव हो जाएगा, ठीक है। तो आज हमने डिस्कस किया फाइल टैब के बारे में, सेव कि सेव कैसे होता है, सेव एज कैसे क्या होता है, ओपन क्या होता है, ठीक है, क्लोज क्या होता है, इन्फो में क्या होता है, recent, new, print, save and send, ये चीज़ें हमने आज देखी, ठीक है। तो आई थिंक आपको यहाँ तक समझ में आया होगा दोस्तों। आज का जो वीडियो है मैं यहीं पे ख़त्म करूँगा, ठीक है। तो इस वीडियो में हमारा सिंपली मेरा मकसद ये था कि आपको सिंपली ये पता लगे कि फाइल टैब में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ठीक है, उनको यूज़ कैसे करना है, ठीक है, वो हम आगे आपको ज़रूर बताएंगे, वन बाय वन स्टेप में बताएंगे, क्योंकि वे यूज़ के ऊपर ही चीज़ें आपकी डिपेंड करेंगी, ठीक है। क्योंकि फर्स्ट हमारा मोटिव है कि आपको MS Word में डॉक्यूमेंट बनाना आना चाहिए, ठीक है, फर्स्टली ये मीनिंग है हमारा। तो इसलिए हम सोच रहे हैं कि आपको बेसिक चीज़ें बताएंगे पहले, फिर एडवांस जैसे जैसे आगे वीडियो में हम बढ़ते जाएंगे, अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा आपकी तरफ से, तो हम हर एक चीज़ आपको बताएंगे। तो दोस्तों आज का मेरा टॉपिक यहीं ख़त्म होता है, ठीक है। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर करें, और आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।